प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कह दिया कि रेलबे में पहले के लोग जमीन लेते थे तब नौकरी देते थे तो तेजस्वी यादों की पाटी राश्टी जनता दल को लगने लगा कि पिछडे बर्ग के जितने मंत्री हुए रेल मंत्री सबका अपमान नरेंदर मोदी न मलिका अर्जुन खडगे सिक्के जाफर शरीफ और जोर्ड फरनाडीश को अप मानित किया गया जब कि सचाई यह है कि रेलबे ने इनके कारिकाल में ही तरक्की की अब नरेंद्र मोदी लालू यादों पर एक परकार्ट से अब कहिए कि निशाना साथते हैं या कहिए कि उनक ने नाम पर लिखवा लिया गया और इस बात का बुरा राश्ची जनताजल को लगा है अब यहां पर नरेंद्र मोदी के जो उनके पास सेक्षरिक डिगरी है इसको लेकर कहा गया है कि कालपनिक डिगरी लेकर यहां आदमी घुमता है देश के प्रदानमंत्री के पास कोई कोई डिगरी यह सलियत में नहीं है बलकि कालपनिक डिगरी है लेकिन बिडबना देखिए कि अगर विहार में तेजस्वी यादों की डिगरी को लेकर कोई कुछ कह दे तो बुरा लग जाता है और आगे इसी पर हम लोग चर्चा करेंगे बातचीत करेंगे बाकि हमारा ना कि पासवान समाज के नेता का अपमान कर दिया पिछड़े बर्ग के नेताओं का अपमान कर दिया तो हुआ क्या कि नरेंदर मोधी एक जगह पर बोल रहे थे वे बोलते बोलते वहां पर कहते हैं कि अब रेलबे विकास कर रहा है पहले जमीन ली जाती थी तब नौकरी दी जाती थी रेलवे में नौकरी का जासा देकर तब के जो लोग थे मंत्री थे वो लोग जमीन गरीबों का हरप लेते थे अब इस बात पर राश्ट्रिय जनतादल की प्रत्किरिया आती है राश्ट्रिय जनतादल सबसे पहले कहती है कि प्रधान मंत्री मोधी ने कल अलप संख के मंत्री ने तो इस बात का अपमान हो गया कि नरेंद्र मोदी ने डलीतो का अपमान कर दिया जो मुसल्मान հॉल्प संख्यक है उनका अपमान कर दिया जो पिछड़े बर्ग के रोल मंत्री Unless they have उनका अपमान कर दिया और यह बात हम नहीं कह रहे हैं तेजस्वी यादों की पाटी राश्य जनतादल कह रही है वो राश्य जनतादल वो तेजस्वी यादों की पाटी जो तेजस्वी यादों कल तक हर जगह पर आकर कहते थे कि जाती से और धर्म से मतलब हमको नहीं है हमक अग्री आपने कितना दिया हम इस मुद्दे पर बात करेंगे आपने बिहार में विकास कितना किया हम इस मुद्दे पर बात करेंगे लेकिन आज हर चीज में पिछड़ा और दलीत का अपमान नजर आ रहा है अब इसका अगला लाइन पढ़िए किसी राम मिलास पासवान ला दानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अब इसके नीचे पढ़िए कि जो ब्यक्ति जन्मजात नहीं बलकि नकली OBC बना हो जो नकली कालपनिक सेक्षनिक डिगरी लेकर घुमता हो जिसकी जीवन में प्रतिसोध घ्रिना और नफरत फैलाने के अलावा कोई और उपलब्धी नहीं ह उसे दूसरे को नैतिक सिक्षा पर परवचन देने से पहले स्वेंग का चेहरा और चरित्र दरपन में देखना चाहिए यहां पर लिखा गया है कि नकली कालपनिक सेक्षनिक डिगरी अब नरेंद्र मोदी के डिगरी को लेकर एक अलग माहौल बना है हर कोई कहा रहा है कि नरेंद्र मोदी का कोई तो दोस्त होगा कोई तो ऐसा प्रोफेसर होगा जिसने उनको पढ़ाया हो जो यह दावा करें कि हां नरेंद्र मोदी मेरा चात्र है लेकिन कोई ऐसा प्रोफेसर है ही नहीं कोई ऐसा उनका दोस्त ही नहीं है जो कहें कि कॉलेज में नरेंद्र लोग जो बिपक्ष के लोग हैं वो कह रहे हैं की diegery कर तो बवाल मचा है और इसी बात को लेकर अब राष्ट्यय जन्ता दल कटाक्ष कर रही है मैं अगनार से वाली बात है कि एगर तेजस्वी यादव कि Depay को लेकर को कोई कमेंट करे तो इसी बात को जो भी उनके समर्थक है या उनके लोग है इतनी आसानी से पचा के उनी जाते कि हाँ अगर लोगतंत्र है हम प्रधान मंत्री की डिगरी को कालपनी कहते हैं हो सकता है उनकी डिगरी कालपनी को हो तो अगर हमारे नेता की डिगरी भी कुछ ऐसी है लोग उसके बारे में कमेंट करें तो पर रेलबे में नौकरी देने का जासा देकर और हमारे बगल में एक और तस्बीर लगी है इस तस्बीर में आप देखेंगे कि नरेंदर मोदी है जब शटाब अधिसर मरो विधान सवा का मन रहा था तब कि तस्बीर है नितिश कुमार है और यहां पर तेशस्वी यादों है उस वक्त पर नरे नमोदी से तेश्वियादों की मुलाकात भी होई थी, इसके पहले भी कई दफा मुलाकात हुई है, लेकिन अभी ये वाला मामला पूरा जोर पकर चुका है, अब आपके पर्सक्रिया इन तमाम चीजों पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिकर बताईएगा, आगे जो भी तमाम जानकाली, जो भी नया अपडेट इस इसले में आएगा, सब कुछ हम आप तक पहुंचाएंगे, तमाम चीजों के लिए आप जनतांक शंक्राद बने रहिएगा, वीडियों ही पर समात करते हैं, अब अंत में हमारा नाम मुहित कुमार सिंग है, बहुत को धन्यवाद दिए,